यह बाएर का इंसान का परेंछ कहां और कैसे होता है, यहाँ से लेकर यहां से शुरू होता है, ब्रेंद थे घाता है? तो जैसा अख्रोट अंदर से बिल्कुल मुरा हुआ सा उसमें कितने सारे फोल्ड होते हैं सेम चीज यहां पर भी होती है प्यारे बच्चों ध्यान से सुनेंगे क्लास में जो आप पीछे की तरफ देख रहे हो यह हाइंड ब्रेन ही हाइंड ब्रेन यह जो आप देख रहे हो यह सारा फोल ब्रेन का हिस्सा है ठीक है přिज़स्द गरहाम एंगे अ यह नोज वाला हिस्सा थोड़ा सा हम ठीक करते हैं यह आपका पुरा ब्रेन हो गया यह माता हो यह नोज वाला हिस्सा यहां को ले लो और यह ब्रेन वाला हिस्सा देखी है तो यह आपके फोर हेड के बिल्कुल पीछे यह जो ग्लैंड आप देख ले हो इसे कहते हैं पीचूटरी ग्लैंड यहापके बॉड़ी का मास्टर ग्लैंड है मास्टर इसलिए क्योंकि यही वो ग्लैंड इसने बकी सारे ग्लैंड को अपने काभू में पर रख यह चाहे गा तो सब कुछ होगा, यह चाहे गा तो कुछ नहीं होगा यह जो आप देख रहे हो फोर ब्रेन का पहना हिस्सा सेरीब्रम सभी बच्चों को बता दू सेरीब्रम is the largest part of the brain पूरे सिर का ठीक है ना फोर ब्रेन जो है वो सबसे बड़ा इलाका मतलब यह सारा सेरीब्रम जो है पूरा फोर ब्रेन का एरिया प्लस पूरे ब्रेन में सबसे स्यादा एरिया सेरीब्रम भी कवर करता है सेरीब्रम आप लोगों के सिर का मतलब की ब्रेन ब्रेन का ही सबसे बड़ा हिस्सा है आपकी सारे छोटे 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 है ठीक है यह जो आप फोर्ड्स देख रहे हूं इन्हें मेनिंजिस कहते हैं लोगों में यही मेनिंजिस ज आपके हाथ में नहीं, मैनेंजिस की थिकनस भी आपके हाथ में नहीं, यह नेचर है कि नैचरली लोगों के मैनेंजिस थिक होते हैं, लेकिन हाँ, आप अपने बॉड़ी के अक्टिविटीज को बढ़िया कर सकते हो, जैसे कि गुर खाते हुआ, तो जागरी से मेमरी शाप हो sort of yum, जैसे जैगरी हो गया, honey हो गया, milk हो गया, walnuts हो गया, अक्रोट खाने से दिमाग बहुत तेज होता है, ठीक है न, लेकिन इसको खाने का भी season होता है ये पूरी गर्मियों में तो आप खा नहीं सकते तो ये जो चीज़ें आपके ब्रेन को बहुत पॉलिश करते हैं, इनकी सर्विसिंग, जिसने अखरोट खाया ना उसके ब्रेन की सर्विसिंग हो जाती है, बहुत अच्छा मज़ा आता है ब्रेन को यूज करने में, जब किसी इस चीज़ की सर्विसिंग होती, obviously, मज़ा तो आए गई, तो अक्रोट से या वॉलनट से ब्रेन की सर्विसिंग होती है, आपको ये याद रखना है, कि मेनिंज को थिक तो नहीं कर सकते हैं, बट उसको इंप्रूव कर सकते हैं, उसके काम को इंप्रूव कर सकते हैं, जो और तो कुछ हो नहीं सकता, पैदाईशी हमें जो मिला है, हमने उसी में इंप्रूवमेंट्स लेकर आना है, मेनिंज की थिकनेस, डिफाइन्स, यॉर विटीनेस, यॉर क्लेवरनेस, यॉर थिंकिंग पार, यॉर मेमराइजिंग, यॉर अबिलिटी तो रिमेंबर थिस, everything is controlled by the meninges, यह जो जगे आप देख रहे हो, इसे band of fibers बोलते है, band of fibers का दूसरा नाम है, diencephalon, diencephalon, band of fibers है, band of fibers, यह क्या करते है, आपके four brain में आगे वाले हिस्से में, जो भी उर उसको पीछे तक बताने का काम, diencephalon का हूता है, यह जो कटे नीमू जैसा structure आप देख रहे हो, यह है cerebellum, यह hindbrain का major हिस्सा है, cerebellum, प्लीज इन दोनों के spelling में ध्यान दीजिए, बच्चे बड़ा confused हो, cerebrum आगे का हिस्सा है, और cerebellum पीछे का हिस्सा है, ठीक है, इसके इलावा, यहाँ पर आपको इतना छोटा सा protrusion नजर आएगा, जिसे हम बोलते है, pawns, ठीक है न, और उसके बिल्कुल नीचे से शुरू हो जाता है आपका brain stem, यह हो गया आपका brain stem, जिसको आप spinal cord बोलते हो बिटा, और यह जो बीच में swelling आप देख रहे हो, pawns और इसके, इसे कहता है medulla oblongata, medulla क्योंकर यह बीच में है, oblong क्योंकर यह लंबा सा है, oblong का मतलब होता है, eight shape क eight shape का, oblong, लंबा सा, खींचा हुआ नीचे की तरफ, ठीक है, तो यह major parts है brain के,